नमस्कार दोस्तों, मैं आपका होस्ट दोस्त जोशी आपका स्वागत करता हूं मैं आरएम शॉर्ट्स में, जिसमें हम लेकर आते हैं दिन भर की स्पेस और डिफेंस न्यूज की टॉप 3 खबरें। तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों हमारी सबसे पहली खबर आ रही है इसरो की तरफ से। आप में से बहुत से लोगों ने पूछा था कि इसरो के आगे क्या क्या लॉन्चिंग प्लान है, तो यहाँ पर कुछ प्लान के बारे में आपको बता देता हूँ। 2 pslv और 3 gslv आगे इसरो लॉन्च करने वाला है। pslv की बात करें तो pslv C41 और C42 launch किया जाएगा। C41 लगभग फरवरी या मार्च में लॉन्च किया जा सकता है, जिसमें कि हमारा नेविगेशनल सैटेलाइट IRNSS 1I launch किया जाएगा, जो कि 1H के अनसक्सेसफुल हो जाने के बाद उसकी जगह ही लेगा। इसके अलावा pslv C42 का अभी पेलोड डिसाइड नहीं हुआ है, कौन कौन सी सैटेलाइट उसमें भेजी जाएगी यह डिसाइड नहीं हो पाया है। इसके बाद लॉन्च पैड 2 से gslv launch होना स्टार्ट हो जाएंगे। GSLV F08 सबसे पहले लॉन्च किया जाएगा। इसके द्वारा GSAT-6A satellite को लॉन्च किया जाएगा। इसके बाद GSLV F10 की उड़ान होगी। इसमें चंद्रयान 2 मिशन भेजा जाएगा, जो कि अप्रैल 2018 में होने की संभावना है। और इसके बाद तीसरा gslv जो लॉन्च किया जाएगा वो GSLV Mark 3 होने वाला है, जो कि हमारा सबसे लेटेस्ट gslv और सबसे भारी पेलोड ले जाने वाला gslv है। इसके द्वारा GSAT-29 को लॉन्च किया जाएगा। तो यह कुछ प्लान है इसरो के। आप में से बहुत से लोगों ने कमेंट बॉक्स में इसके बारे में पूछा था। दोस्तों अगली खबर हमारी रुद्रा लाइट अटैक हेलीकॉप्टर्स की तरफ से आ रही है। फिलीपींस अब इसको खरीदना चाह रहा है। जैसा कि आप जानते होंगे कि फिलीपींस एयरफोर्स की टेक्निकल वर्किंग ग्रुप 3 ऐसे हेलीकॉप्टर्स का इवैल्यूएशन कर रही हैं जिनको वो खरीद सकती हैं, पर रुद्रा को देखने के बाद उन्होंने अपने इवैल्यूएशन में इसको भी ऐड कर लिया है। इनके इवैल्यूएशन में जो 3 हेलीकॉप्टर्स हैं उनका नाम मैं आपको यहां पर बता देता हूं। उसमें सबसे पहले है एयरबस का H145M, उसके बाद है MD helicopters का MD 601 explorer, और उसके बाद अगस्ता वेस्टलैंड का है लियोनार्डो AW109। और चौथा हेलीकॉप्टर अब जो उन्होंने चुना है वो रुद्रा लाइट अटैक हेलीकॉप्टर को चुना है। यहां पर रुद्रा के लिए एक प्लस पॉइंट यह है कि यह शुरू से ही अटैक हेलीकॉप्टर की तरह से डेवलप किया गया है, पर जो यह बाकी 3 हेलीकॉप्टर्स हैं उनको नॉर्मली डेवलप किया गया था और उसका वो अटैक वर्जन फिलीपींस को बेचना चाह रहे हैं। दोस्तों अगली खबर हमारी एयरफोर्स की तरफ से आ रही है। एयरफोर्स ने एक फ्रेश RFI जारी किया है 6 मिड एयर रिफ्यूलिंग एयरक्राफ्ट के लिए, जो कि डील लगभग $2 बिलियन की होने वाली है। इससे पहले 2003 और 4 में हमने रशिया से IL-70S refuelling aircraft खरीदे थे, पर अब एयरफोर्स को इस प्रकार के और 6 एयरक्राफ्ट की बहुत ही सख्त जरूरत है। उन 6 एयरक्राफ्ट के बाद यह पहला मौका नहीं है जब एयरफोर्स इस तरह के एयरक्राफ्ट और ज्यादा खरीदने का प्रयास कर रही है। 2006-7 से ही उन्होंने यह प्रयास स्टार्ट कर दिया था, पर 2 बार यह प्रयास फेल होने के बाद अब तीसरी बार एयरफोर्स इसके लिए RFI जारी की है। रिक्वेस्ट फॉर प्रपोजल 30 मार्च के बाद अलॉट किया जाएगा, जो कंपनी इस RFI का रिप्लाई करेगी। फिलहाल में जो रशियन IL-78S aircraft हम इस्तेमाल कर रहे हैं वो 4 इंजन का एयरक्राफ्ट है, पर इस RFI में कहा गया है कि वो ट्विन इंजन का एयरक्राफ्ट होना चाहिए, जिससे कि यह क्लियर हो जाता है कि रशियन एयरक्राफ्ट को तो अब हम लोग नहीं चुनेंगे। यहाँ पर 2 एयरक्राफ्ट जिसको चुना जा सकता है वो है एयरबस का A330 MRTT और बोइंग का KC-46A पेगासस। इसके अलावा एयरफोर्स का कहना है कि वो सेकेंड हैंड एयरक्राफ्ट भी ले सकते हैं। इसमें सबसे पहला नाम इजराइल का आ रहा है, जिनके पास प्री ओन्ड एयरक्राफ्ट इस प्रकार के हैं और वो शायद भारत को बेच भी सकते हैं। तो बहुत ही डेस्परेटली भारत को आवश्यकता है इस प्रकार के टैंकर एयरक्राफ्ट का, जो कि मिड एयर रिफ्यूलिंग कर सकते हैं। दोस्तों तीन खबरों के बाद अपनी बोनस खबर की बात कर लेते हैं। बोनस खबर हमारी FGFA या PAKFA की तरफ से आ रही है। आप में से बहुत से लोगों ने कमेंट में पूछा था कि क्या स्टेटस है इसका, तो इसके लिए अब खबर निकलकर सामने आई है। रशियन ऑफिसर्स का कहना है कि प्राइमरी स्टेज की नेगोशिएशन जो होनी थी वो हो चुकी है, टेक्निकल एस्पेक्ट पे भी नेगोशिएशन हो चुकी है, बस अभी सेकंड स्टेज की बातचीत चल रही है और जल्द ही यह कॉन्ट्रैक्ट साइन होने वाला है। अब जल्द ही का तो पता नहीं, कुछ साल भी गुजर सकते हैं, पर यह माना जा सकता है कि रशिया और भारत अभी भी इस कॉन्ट्रैक्ट से जुड़े हुए हैं और आगे आने वाले समय में मुझे लगता है कि जब रशियन एयरफोर्स में यह प्लेन सक्सेसफुली इंडक्ट हो जाएगा तब किसी डॉक्यूमेंट में शायद भारत साइन कर दे और इस कोलैबोरेशन को थोड़ा आगे पहुंचाए। तो आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही। आशा करता हूं कि वीडियो पसंद आया होगा। आप इसको एक बड़ा थम्स अप जरूर देंगे। इस वीडियो संबंधी कोई सवाल या सुझाव तो कमेंट बॉक्स में जरूर लाइएगा और यदि आपने हमारे चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया तो उसे भी कर लीजिए, क्योंकि हम इस प्रकार की वीडियो लाते रहते हैं और आपका डिफेंस और स्पेस ज्ञान बहुत ज्यादा बढ़ने वाला है इस चैनल को सब्सक्राइब करके उनकी वीडियो देख के। नमस्कार, thank you.